हेलो फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग का चल रहा है फिजिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज, जिसमें हमारा आ, कुछ वीडियोस हो चुका है और अभी जो टॉपिक हम लोग कवर कर रहे हैं ये है Optics. Optics में भी कुछ वीडियोस हो चुका है, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है प्लेलिस्ट का, आप वहाँ से निकाल कर देख सकते हो पुराने वीडियोस को। तो अभी जो Optics में जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं आज हम लोग उसको कवर करेंगे और आज इस पूरे सेशन को हम लोग लेंगे और जितना इसमें क्वेश्चन है सारा आज कवर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
अगला क्वेश्चन है प्राथमिक रंग यानी प्राइमरी कलर्स कौन कौन से होते हैं। तो प्राइमरी कलर्स कौन कौन सा होता है? ये होता है लाल, नीला और हरा। लाल, नीला नीला और हरा, इन तीनों को हम लोग क्या बोलते हैं? Primary colours. अगला क्वेश्चन है कि बहुत गर्मी के समय के दिन में दूर से राजमार्गों पर पानी पड़े होने का एहसास होता है, पानी की तरफ पहुंचने पर पानी गायब हो जाता है तथा दूर दिखाई देता है। तो यह भ्रम किसके कारण से होता है? तो आप जानते हो किसको बोलते हैं हम लोग मिराज, या हिंदी में बोलते हैं इसको मारीचिका। और इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक है, अगला है कि लैम्डा डैश के मापने के लिए उपयोग में आने वाली इकाई है। तो लैम्डा से हम लोग क्या मापते हैं? ये मापते हैं तरंगदैर्ध्य यानी वेवलेंथ, और लैम्डा का रिप्रेजेंटेशन होता है इस तरह से। अगला है कि आकाश का नीला रंग डैश का परिणाम है। तो आकाश का नीला रंग किसका परिणाम है? ये हम लोगों ने अभी देखा था, लेकिन वहां पर आपका क्या था और यहाँ पर देखो ऑप्शन में थोड़ा अंतर है, तो ये इसका सही आंसर होगा छितराव। ठीक है, छितराव के कारण वहां पर आपका था परिकिरणन और यहाँ पर है छितराव यानी स्कैटरिंग। तो सेम चीज हुआ आपका छितराव, परिकिरणन, या इंग्लिश में हम लोग इसको स्कैटरिंग बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कोई तारा पृथ्वी से दूर जा रहा है, पृथ्वी पर बैठा निरीक्षक तारे से प्राप्त प्रकाश के संबंध में क्या अनुभव करेगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो क्या बोल रहा है कि आप पृथ्वी पर बैठे हुए हो और तारा एक है वो पृथ्वी से दूर जा रहा है, तो उसके वेवलेंथ में किस तरह का चेंजेस होगा ये आपको बताना है। तो उसका जो वेवलेंथ है वह बढ़ा हुआ महसूस करेगा, तरंगदैर्ध्य में वृद्धि महसूस करेगा जो निरीक्षक पृथ्वी पर बैठा हुआ है। ये देखो अच्छा क्वेश्चन है, डाक विभाग ने ये पूछा था। अब देखो होता क्या है कि जब तारा पृथ्वी के सतह की ओर आता है, ठीक है, तो वो आपको सिक्वीज्ड नजर आता है, तो इसका वेवलेंथ जो है वह घटने लगता है, आपको ऐसा प्रतीत होता है कि वेवलेंथ घट रहा है। लेकिन जब यही चीज पृथ्वी से दूर जाते टाइम में आप देखोगे तो आपको उसका तरंगदैर्ध्य यानी वेवलेंथ में वृद्धि नजर आएगा। ठीक है, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये भी।
अगला क्वेश्चन है कि जो व्यक्ति चश्मे के बिना ठीक से नहीं पढ़ पाता वह उपयोग करता है। तो देखो क्या बोला जा रहा है कि चश्मे के बिना वह ठीक से पढ़ नहीं पा रहा है, तो वह कौन सा लेंस यूज करेगा? वह करेगा उत्तल लेंस का यूज। मिरर तो आपका यूज कभी होगा नहीं, इसलिए आप उस पर ध्यान मत दो। तो कौन सा लेंस यूज करेगा? उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस। मैंने आपको बताया हुआ था कि दूर देखने में अगर प्रॉब्लम है तो हम लोग यूज करते हैं convex lens, sorry concave lens, लेकिन अगर नज़दीक देखने में प्रॉब्लम है तो आप यूज करते हो कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो पढ़ने में प्रॉब्लम हो रहा है यानी नज़दीक का प्रॉब्लम है वो। अगला क्वेश्चन है कि परिदर्शी, परिदर्शी क्या हुआ? ये हुआ पेरिस्कोप, ठीक है। पेरिस्कोप डैश के सिद्धांत पर काम करता है, पेरिस्कोप रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर काम करता है। ये हो जाएगा प्रकाश का परावर्तन। अब देखो पेरिस्कोप कहाँ यूज किया जाता है? ये मेनली सबमरीन सब में यूज किया जाता है, ठीक है। और इसका यूज क्या है कि सतह पर का चीज वो लोग देख सकते हैं वाटर सरफेस पे। इसमें देखो यहाँ पर एक मिरर यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ से लाइट रेस आते हैं और फिर ये रिफ्लेक्ट होके दूसरे मिरर पे पड़ता है और यहाँ से हम लोग देख पाते हैं जो ऊपर का सामान है। तो इस तरह का दो मिरर को यूज किया जाता है पेरिस्कोप में और जल के अंदर रहकर ऊपर का सामान देखा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि चलते समय प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम की ओर मुड़ना क्या कहलाता है? सिंपल सा केस है, इसको हम लोग कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन। अगला क्वेश्चन है कि किसी नवयुवक की सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की अल्पतम दूरी कितनी होती है? तो ये होती है 25 सेंटीमीटर। आप यूनिट पर ध्यान दो, देखो यहाँ मीटर भी यूज किया गया है, तो आपका हो जाएगा 25 सेंटीमीटर। वह व्यक्ति जो समीप की वस्तुएं स्पष्ट देख सकता है किंतु दूरस्थ वस्तुओं को नहीं देख सकता है, तो उनको कौन सा प्रॉब्लम है? तो उनको प्रॉब्लम है मायोपिया या निकट दृष्टि दोष। अगला क्वेश्चन है कि किसी वाहन में पार्श्व दृश्य को देखने के लिए यानी पीछे के दृश्य को देखने के लिए किस तरह का लेंस यूज किया जाता है? ये किया जाता है उत्तल लेंस का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? निकट दृष्टि दोष यानी दूर देखने में प्रॉब्लम, और इसको क्योर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं अवतल लेंस यानी कॉन्केव लेंस। अगला क्वेश्चन है कि तारों का रंग व्यक्त करता है, तारों का रंग व्यक्त करता है उसका तापमान यानी टेम्परेचर। अगला है कि त्रिपार्श्व से गुजरने के बाद श्वेत प्रकाश सात रंगों में बढ़ जाता है, इस भौतिक घटना का नाम क्या है? ये त्रिपार्श्व क्या हुआ? ये हो गया आपका प्रिज्म, ठीक है। प्रिज्म से अगर आप लाइट को गुजारते हो तो ये सात रंगों में बदल, सॉरी सात रंगों में व्यक्त हो जाता है, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं आपका डिस्पर्सन के कारण ये सब होता है। किसके कारण? डिस्पर्सन के कारण आपका वो सात रंगों में बट जाता है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश की गति अधिकतम किस माध्यम में होती है? तो प्रकाश का गति जो है वो अधिकतम होता है निर्वात यानी वैक्यूम में।
अगला क्वेश्चन है साधारण या सामान्य सूक्ष्मदर्शी किस प्रकार का लेंस यूज करता है? तो आपका सिंपल जो माइक्रोस्कोप होता है उसमें हम लोग किस तरह का लेंस यूज करते हैं? तो उसमें हम लोग यूज करते हैं बाय कॉन्वेक्स लेंस। ये अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको याद रखना कि सिंपल माइक्रोस्कोप में किस तरह का लेंस यूज किया जाता है, ये किया जाता है बाय कॉन्वेक्स लेंस। सबसे पहली बात, कॉन्वेक्स लेंस तो यूज किया जाता है, लेकिन कॉन्वेक्स लेंस में बाय कॉन्वेक्स लेंस का यूज किया जाता है। अगला है, मानव नेत्र की फोकस दूरी का बढ़ना घटना नेत्र की कौन सी मांसपेशी की सक्रियता से होता है? तो आप जानते हो कि हम लोग का फोकस लेंथ हम लोग किस तरह से आईज को सिक्वीज करके या फैलाकर हम लोग अपना फोकस जो दूरी होता है यानी फोकल लेंथ होता है उसको एडजस्ट करते हैं। और ये किसके मदद से करते हैं फोकल लेंथ को एडजस्ट? यह करते हैं सिलियरी मसल्स के हेल्प से। किससे करते हैं? सिलियरी मसल्स के हेल्प से। अगला क्वेश्चन है कि आंखों में लेंस के पीछे का भाग भरा होता है। तो आंखों में यहाँ पर आपका लेंस रहता है, तो लेंस के पीछे के भाग में क्या भरा रहता है? ये भरा रहता है विट्रस ह्यूमर। ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं कचाव द्रव। क्या भरा हुआ रहता है? कचाव द्रव या विट्रस ह्यूमर। वहीं पर अगर आपको आंख के लेंस के आसपास का बात किया जाए तो यहाँ पर भरा होता है एक्वस ह्यूमर। ठीक है, जलीय द्रव। अगला क्वेश्चन है कि जब एक व्यक्ति तेज प्रकाश से अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है तब कुछ क्षणों के लिए उसे कुछ दिखाई नहीं देता, आहिस्ता से उसे दिखाई देने लगता है। यह इसलिए क्योंकि, तो होता क्या है, देखो जब आप तेज रोशनी से अचानक से अंधेरे में आते हो तो आपका जो आयरिस है, ठीक है, आयरिस जो है वह सिकुड़ जाता है, इस कारण से आपको सब चीज़ अंधेरा अंधेरा दिखने लगता है, लेकिन फिर कुछ देर बाद सब चीज़ ठीक हो जाता है। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा तीन, परितारिका सिकुड़ जाती है, परितारिका ये हुआ आयरिस। अगला क्वेश्चन है कि उच्चतम तरंगदैर्घ्य किस रंग में मिलता है? तो सबसे ज़्यादा तरंगदैर्घ्य किस में होता है, यानी वेवलेंथ किस में होता है? तो ये होता है लाल रंग में। अगला है कि यदि सूर्य न हो तो आकाश का रंग प्रतीत होगा, कैसा प्रतीत होगा? ये होगा काला। अगला क्वेश्चन है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना तब घटती है जब आपतन कोण डैश क्रांति कोण से है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपका जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का प्रॉपर्टी है वो क्लियर हो जाएगा। क्या बोला जा रहा है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब घटित होता है? यह तब होता है जब आपतन कोण यानी इंसिडेंट एंगल जो होता है वह इसके क्रांति कोण यानी क्रिटिकल एंगल से अधिक होगा तब। ठीक है, अगर मान लो ये है सरफेस और यहाँ पर घटना है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, तो जो इसका incident sorry critical angle, critical angle अगर होगा तो यहाँ से निकल जाएगा, इस सरफेस से निकल जाएगा। अगर क्रिटिकल एंगल से अधिक इंसिडेंट एंगल इसका हुआ तो ही यह टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को शो करेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि लाल फूल को हरे प्रकाश में रखने पर दिखाई पड़ेगा, किस तरह से दिखाई पड़ेगा? अगर लाल चीज को आप हरे कलर के रोशनी में रखते हो तो इसका कौन सा कलर दिखेगा? ये दिखेगा काला। अगला क्वेश्चन है कि पानी में डुबोई एक छड़ी किस समृद्धि के कारण मुड़ी हुई प्रतीत होती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, ये है अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन के कारण। अगला क्वेश्चन है कि आपतन पर कोण इनके बीच का कोण होता है? तो आपतन कोण यानी इंसिडेंट एंगल जो होता है वह किनके बीच का एंगल होता है? यह होता है सतह से अभिलंब तथा आपतित किरण। सिंपल सा क्वेश्चन मैंने अभी आपको बताया था कि ये अगर आपका सरफेस है, ठीक है, तो या मान लो यहाँ पर मैं सरफेस डालता हूँ, ये है आपका सरफेस, तो आप लेते हो इसे नॉर्मल जो होता है 90 डिग्री। अब इसको आप इंसिडेंट अगर आपने किया है, एक इंसिडेंट रे आपने इस पर डाला है, यानी इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं आपतित कोण, तो ये एंगल आपका क्या कहलाएगा? ये एंगल कहलाएगा थीटा, और यही होगा आपका इंसिडेंट एंगल। जो इसके नॉर्मल से इसका इंसिडेंट रे बनाता है उसी को हम लोग बोलते हैं इंसिडेंट एंगल, और अगर रिफ्लेक्शन होने के बाद जो आपको दिखता है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड एंगल। अगला है कि विभिन्न रंगों के समूह को आ, क्या कहा जाता है? अलग अलग रंगों का जो समूह होता है इसको हम लोग बोलते हैं वर्ण पट्टी या स्पेक्ट्रम। आप इंग्लिश में बोलते हैं इसको स्पेक्ट्रम, जो आपका प्रिज्म से बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश की एक किरण एक माध्यम जिसका अपवर्तनांक यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन से चलकर दूसरे माध्यम जिसका अपवर्तनांक म्यू टू है में प्रवेश करती है, अगर आपतन कोण यानी इंसिडेंट एंगल जो है वह आई होगा और अपवर्तन यानी रिफ्रैक्टेड एंगल इसका आर हो, तो sine I by sine R का मान होगा। तो sine I by sine R ये स्नेल्स लॉ से लिया गया, ठीक है, और इसमें आपका मान क्या होता है? ये होता है म्यू, अब देखो मैंने आपको बताया था म्यू टू वन, ये होता है sine I by sine R, जहां पर आपका सेकेंड जो मीडियम है इसका रिफ्रैक्शन दिखाया जाता है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कंपेयर किया जाता है किसके साथ? फर्स्ट मीडियम के साथ। तो ये हो जाएगा mu two upon mu one, क्या हो जाएगा आपका? Mu two upon mu one. तो ये है आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है कि एक कंटेनर के तल में रखा गया एक सिक्का, ये सब क्वेश्चन मैं पढ़ के टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। ये होता है किसके कारण से? अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन के कारण। आप इसको देख लेना, ये सारे क्वेश्चंस बहुत बार आ चुके हैं, तो मेरे लिस्ट में था तो आपका ये क्वेश्चन इंक्लूड हो गया। अगला क्वेश्चन है कि मिट्टी का तेल, तारपीन का तेल एवं जल का अपवर्तनांक क्रमशः 1.44, 1.47 एवं 1.33 है, तो प्रकाश की अधिकतम गति होगी। अब देखो ये क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है। आपको इसमें बोला जा रहा है कि आपको तीन चीज का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है। जल का सबसे पहले आप देखो दिया हुआ है मिट्टी के तेल, उसके बाद तारपीन का तेल, उसके बाद जल का। इसमें आपको बोला जा रहा है कि प्रकाश का गति अधिकतम किसमें होगा, तो प्रकाश का गति अधिकतम उसमें होगा जिसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको याद रखना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें सबसे कम होगा प्रकाश का गति उसमें सबसे अधिक होगा। तो ये हो जाएगा आपका जल, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम किसका दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है जल का।
अगला क्वेश्चन है कि लेंस की शक्ति का वन डायप्टर का आशय क्या है? ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। आप देखो वन डायप्टर आपको पावर दिया हुआ है और लेंस का पावर मैंने आपको बताया हुआ था कि लेंस का पावर क्या होता है, पावर इक्वल टू होता है वन बाय एफ यानी फोकल लेंथ, ठीक है। और फोकल लेंथ हमेशा किसमें होना चाहिए, ये होना चाहिए मीटर में। तो अगर इसका वन डायप्टर इसका पावर है तो वन बाय एफ का वैल्यू हो गया वन, यानी यहाँ से एफ का भी वैल्यू निकल जाएगा one, F equal to one और वन मीटर निकलेगा, वन मीटर इसका फोकल लेंथ होगा। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, तीन, जिसका नाभिकीय लंबाई वन मीटर होती है, नाभिकीय लंबाई यानी फोकल लेंथ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जब दो समांतर शीशों के सामने एक वस्तु रखी जाती है तो उनके कितने, उसके कितने प्रतिबिंब उत्पन्न होंगे, होंगे अनंत। अगला है कि किसी नवयुवक की सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की अल्पतम दूरी कितना होता है, तो ये होता है 25 सेंटीमीटर। कितना होता है, 25 सेंटीमीटर। आपका सही आंसर हो जाएगा दो। अगला है कि एक प्रकार का दृष्टि दोष जिसमें एक व्यक्ति दूर की वस्तुओं को नहीं देख पाता है, तो वो कौन सा है, वो है आपका मायोपिया, यानी आपका हिंदी में क्या होता है, निकट दृष्टि दोष। अगला है कि एक पृथ्वी उपग्रह से एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देगा, कहीं पर भी हो अगर अंतरिक्ष में है तो आकाश हमेशा काला ही दिखाई देगा। अगला क्वेश्चन है कि एक मोटी नीले कांच के माध्यम से जब एक लाल वस्तु को देखा जाए तो वह कैसा प्रकट होगा। नीला मोटा कांच है, उससे आप लाल चीज को देख रहे हो तो वो हमेशा काला ही नजर आएगा।
अगला क्वेश्चन है छाया का गठन किसके द्वारा समझाया जा सकता है? छाया यानी शैडो, शैडो का निर्माण होता है, आप सब जानते हो। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको किस माध्यम से समझा सकते हो? तो ये होता है प्रकाश का सीधा प्रसार, इसके कारण से शैडो का निर्माण होता है। इंग्लिश में जो लिखा रहेगा वो लिखा रहेगा रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट। क्या लिखा रहेगा? Rectilinear propagation of light. अब देखो छाया बनता कैसे है, आप यहाँ पर खड़े हो, आप जानते हो लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ट्रेवल करती है, ठीक है। अब आप यहाँ पर खड़े हो यानी लाइट यहाँ ब्लॉक हो गया और आपके आसपास से लाइट क्रॉस कर जाएगी, यानी यहाँ पर वो अंधेरा हो जाएगा और जितना दूर तक आप हो इतना उसको अंधेरा में रहना पड़ेगा, जिस, जिसके कारण से आपका शैडो बन जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका प्रकाश का सीधा प्रसार। अगला क्वेश्चन है कि किस कारण से हम कोहरे के दौरान नहीं देख सकते हैं? तो कोहरे के दौरान हम लोग किस कारण से नहीं देख सकते हैं? ये है प्रकाश का परिकिरणन। प्रकाश के परिकिरणन के कारण हम लोग कोहरे में नहीं देख सकते हैं। अगला है कि प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? ये होते हैं लाल, नीला और हरा, अभी अभी हम लोगों ने देखा था। अगला क्वेश्चन है कि रमन प्रभाव किसकी लक्षणिकता से संबंधित है? तो रमन प्रभाव, रमन इफेक्ट आप जानते हो किससे संबंधित है? यह संबंधित है प्रकाश से। रमन इफेक्ट ये किसने खोजा था? ये सीवी रमन ने खोजा था, जिसके लिए इनको 1930 में आपको नोबेल पुरस्कार, आपको पता होगा कि नोबेल पुरस्कार भी इनको मिल चुका है 1930 में।
और रमन इफेक्ट उन्होंने दिया था वो संबंधित किस चीज से था, ये तो आपको पता चल गया प्रकाश से, लेकिन उसमें कहा क्या गया था? तो रमन इफेक्ट में ये कहा गया था कि प्रकाश, देखो इसका जो तरंग होता है, ठीक है, वेव जो होता है, वेव लेंथ में या वेव का लंबाई जो होता है, जैसे जैसे आपका एनर्जी बढ़ता जाता है वेव का लंबाई कम होता जाता है, और जैसे जैसे वेव का लंबाई बढ़ता जाएगा, सॉरी वेव का लंबाई घटता जाएगा, एनर्जी कम होता जाएगा, ठीक है। ये दो चीज आपको इसको याद रखना है। क्या इसमें मैंने फिर से बोला कि लंबाई जैसे जैसे कम होता जाएगा एनर्जी बढ़ता जाएगा, और लंबाई अगर बढ़ रहा है तो एनर्जी घटेगा। इसी कारण से आपका रेड और आप अगर वायलेट में कंपेयर करो तो लंबाई ज़्यादा है रेड का और एनर्जी ज़्यादा है वायलेट का, क्योंकि वायलेट का वेवलेंथ कम होता है, रेड का वेवलेंथ ज़्यादा होता है। अगर वेवलेंथ ज़्यादा है तो एनर्जी कम होगा और वेवलेंथ कम है तो एनर्जी ज़्यादा होगा। आप इस चीज़ को ध्यान रखना। ये समझाता है रमन इफेक्ट में सीवी रमन ने। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाशिक तंतु यानी ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह काम करता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे। अगला क्वेश्चन है कि मानव नेत्र की कार्य प्रणाली इसमें से किसके समरूप है? मानव नेत्र का कार्य प्रणाली, तो हमारा आंख का कार्य प्रणाली कैमरे के समान होता है। किसके समान होता है? कैमरे के समान। अगला है प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, तो ये होता है निर्वात में। इसके बाद आपका है क्वेश्चन कि एक एंडोस्कोप है, एंडोस्कोप आप जानते हो हमारा इंटरनल ऑर्गन जो होता है, सॉरी इंटरनली जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे पेट सब में कुछ भी अगर प्रॉब्लम हो तो एंडोस्कोप से आप उसका पता लगा सकते हो। और इसमें कौन सा प्रॉपर्टी हम लोग यूज करते हैं, तो ये करते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का। और यह होता है एक संकीर्ण दूरदर्शी, ठीक है, ये बहुत ही नैरो होता है जिसको आप लोग शरीर के अंदर आसानी से डाल सकते हो और सब चीज पता कर सकते हो अंदर में क्या फॉल्ट है। अगला क्वेश्चन है कि जब अधिक ऊंचाई पर वायुयान से आकाश को देखा जाता है तो वह कैसा दिखाई देगा? वह दिखाई देगा काला। अगला क्वेश्चन है कि मानव आंख दृश्य प्रकाश के जिस तरंगदैर्घ्य के लिए सर्वाधिक सुग्राही होता है वह है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है, हमारा आंख जो है किस वेवलेंथ, किस एंगस्ट्रॉम के वेवलेंथ के लिए सबसे अप्रोप्रिएट है। अब देखो विजिबल लाइट जो है, जो है आपका 3900 एंगस्ट्रॉम से लेकर 7800 एंगस्ट्रॉम, इसके बीच में हम लोग देख पाते हैं, ठीक है, ये है विजिबल लाइट। लेकिन सबसे जो परफेक्ट है वो है आपका 5500 एंगस्ट्रॉम। कितना होता है? 5500 एंगस्ट्रॉम, या आप इसको 555 नैनोमीटर भी बोल सकते हो, 555 नैनोमीटर या 5500 एंगस्ट्रॉम। ये वो वेवलेंथ होता है जिसके लिए हमारा आंख सबसे कंफर्टेबल होता है। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था और ये यूपीपीएससी का क्वेश्चन है, आप इसको देख लो। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश सीधी रेखा में चलना प्रतीत होता है क्योंकि, सॉरी चलना नहीं चलता, प्रकाश सीधी रेखा में चलता प्रतीत होता है। क्यों ऐसा होता है कि हमें सीधी रेखा में चलता हुआ प्रतीत होता है? क्योंकि इसका तरंगदैर्घ्य वेवलेंथ जो है वो बहुत छोटा होता है और वो आपको ऑलमोस्ट एक स्ट्रेट लाइन में नजर आता है।
अगला क्वेश्चन है कि आँख में संकेंद्रण होता है। संकेंद्रण यानी बहुत अधिक फोकस्ड पूछा जा रहा है कि आँख में किस पोजीशन पे यानी कौन सा ऐसा पार्ट होता है जहाँ पर सबसे अधिक फोकसिंग होता है। तो ये कहाँ होता है? ये होता है आँख के तरल के अपवर्तनांक में परिवर्तन द्वारा, ठीक है। ये वो पोजीशन है जहाँ आपका आँख में एक्वास ह्यूमर होता है। आप जानते हो, मैंने आपको बताया था कि एक्वास ह्यूमर होता है आँख के जो लेंस होता है उसके सामने वाले पार्ट में, ठीक है, उसी जगह आपका एरिस होता है। तो इसी के बीच में जो सबसे अधिक फोकसिंग होता है वो इसी के बीच में होता है और इसके एक्वास ह्यूमर के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे वो डिपेंड करता है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है कि आकाश में होने वाले अग्रिम सूर्योदय एवं विलंबित सूर्यास्त निम्नलिखित में से किस घटना का कारण है? आप जानते हो कि आकाश में कभी-कभी आपको जल्दी से सूर्योदय और लेट से सूर्यास्त नजर आता है, तो ये किस कारण से होता है, इसका कारण क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका सूर्य प्रकाश के अपवर्तन के कारण, यानी रिफ्लेक्शन के कारण। रिफ्लेक्शन के कारण जो है वो बेंड हो जाता है और आपको वह कभी-कभी जल्दी से सूर्या सूर्योदय हुआ नजर आता है, यानी समय से पहले, और लेट से सूर्यास्त हुआ नजर आता है, क्योंकि रिफ्लेक्शन के कारण आपको रेस जो है वह हमें अब, कुछ देर बाद तक भी आसमान में नजर आता है, इसके कारण से आपको ऐसा लगता है कि सूर्यास्त नहीं हुआ है। तो ये तो आपने जान लिया कि वो रिफ्लेक्शन के कारण होता है, लेकिन ये देखो सूर्यास्त के दो मिनट बाद तक भी आपको जो लालिमा है वो देखने को मिल सकता है, और सूर्यास्त होने से दो मिनट पहले भी आपका सूर्योदय हो सकता है इस कंडीशन के कारण, ठीक है। अगला है कि टेलीविजन का दूर नियंत्रक यानी रिमोट का बात किया जा रहा है। रिमोट में कौन से रेस को यूज किया जाता है? ये किया जाता है अवरक्त यानी माइक्रोवेव, सॉरी इंफ्रारेड, ये मैंने आपको पहले ही बताया था, इंफ्रारेड को यूज किया जाता है किसमें? टीवी के रिमोट में। अगला क्वेश्चन है कि सूक्ष्म तरंग यानी माइक्रोवेव्स ओवन में, माइक्रोवेव्स ओवन जो होता है किस प्रकार की तरंग का प्रयोग किया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, माइक्रोवेव ओवन में किस तरह के प्रकाश को हम लोग यूज करते हैं? ये करते हैं अदृश्य परिसर की दीर्घ तरंग दैर्ध्य वाली तरंग। आपको पता है कि इसमें हम लोग माइक्रोवेव यूज करते हैं, लेकिन माइक्रोवेव यूज किया करते हैं ये तो आपको क्वेश्चन से ही पता चल जाएगा, लेकिन ऑप्शन में जो है वह थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। क्या हो जाएगा? अदृश्य परिसर की दीर्घ तरंग दैर्ध्य वाली तरंग को हम लोग यूज करते हैं कहां पर? ये करते हैं माइक्रोवेव ओवन में। अगला क्वेश्चन है, कार के पीछे आने वाले यातायात को देखने के हम लोग किस तरह के मिरर को यूज करते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है, हम लोग यूज करते हैं उत्तल दर्पण या आपका हो जाएगा कॉन्वेक्स मिरर। प्रकाश के एक बिंदु स्रोत से दो समांतर समतल दर्पणों के बीच कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो ये बनेंगे अनंत, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि आंखों की रेटिना कार्य करती है। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, अक्सर इसमें बहुत सारे स्टूडेंट जानते हुए भी ये, ये गलत कर बैठते हैं, क्योंकि वो मार देते हैं कैमरे के लेंस की भांति। कैमरे के लेंस की भांति हमारा रेटिना काम नहीं करता है, हमारा रेटिना काम करता है कैमरे के फिल्म की भांति, ठीक है। कैमरे के लेंस की भांति तो हमारे आंख का लेंस काम करता है, लेकिन रेटिना कैमरे में जो फिल्म होता है उसके तरह काम करती है, ठीक है। तो आपका सही आंसर आप अक्सर गलत कर बैठते हो इसमें। अगला है कि इंद्रधनुष में सबसे ऊपरी भाग में कौन सा रंग होता है? तो इंद्रधनुष में सबसे ऊपर कौन सा रंग होता है? तो ये होता है आपका लाल। मैंने आपको बताया होता है, वी वग्योर आपको याद रखना है कि सबसे कम जो वेवलेंथ होता है वो होता है वी का, और सबसे अधिक होता है वो है आर का। तो आपका जो, जो इंद्रधनुष बनता है उसमें सबसे पहले होता है आर और सबसे लास्ट में होता है वी, तो आपका सबसे ऊपर हो जाएगा लाल रंग। अगला क्वेश्चन है कि परावर्तन के संदर्भ में यह भलीभांति ज्ञातव्य है कि जब एक दर्पण को एक कोण में घुमाया जाता है तो परावर्तित किरण घूमती है। तो आज ही मैंने आपको बताया था कि अगर आ, मिरर के साथ इस तरह का केसेस हो, जब आप मिरर को थीटा एंगल से घुमाते हो तो रिफ्रैक्टेड रेज जो है वह इसके दोगुना से यानी टू थीटा से घूम जाएगा। तो आपका सही आंसर हो जाएगा कोण के दोगुने से। अगला क्वेश्चन है कि इंद्रधनुष तब बनते हैं जब सूर्य का प्रकाश, तो इंद्रधनुष कब बनता है? जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल में वर्षा के बूंदों पर गिरने से अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन होने से विकीर्ण हो जाता है, तब आपका इंद्रधनुष बनता है। तो इसमें आपका अलग-अलग कॉन्सेप्ट यूज होता है, ठीक है। अब आपको ऑप्शन पढ़ के ये आपको अनुमान लगाना होता है कि क्या-क्या यूज किया गया है। अपवर्तन, परावर्तन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ये तीनों केसेस आपको इंद्रधनुष में देखने को मिल सकता है। अगला क्वेश्चन है कि जब सॉरी हम धुंध के दौरान किस कारण से नहीं देख सकते हैं? धुंध यानी कोहरा, फॉग, इसके कारण से हम लोग क्यों नहीं देख सकते हैं? क्योंकि प्रकाश का बिखराव हो जाता है, यानी प्रकाश का परिकिरण हो जाता है। परिकिरण हम लोगों ने इससे पहले वाले क्वेश्चन में देखा हुआ था। अगला है कि प्रकाश जब हवा से कांच के अंदर से गुजरता है तो कांच में उसका वेग क्या होगा? ये एक अच्छा क्वेश्चन है, आपको ये समझ में आना चाहिए, ठीक है, कि यहाँ पे आपको ये पता होगा कि हवा जो है वह रेयरर मीडियम है और कांच जो है वह डेंसर मीडियम है। तो रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में अगर कोई चीज एंटर कर रहा है तो उसका वेग यानी वेलोसिटी या स्पीड क्या होगा, वो कम हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यातायात को रोकने के लिए यातायात संकेत में लाल प्रकाश का उपयोग किया जाता है, क्या कारण है इसका? तो इसका कारण है कि यह कम से कम परिकीर्ण होता है, अतः आसानी से लंबी दूरी से भी सूचित हो सकता है। तो आपका सही आंसर है तीन, इसका परिकीर्णन कम होता है जिसके कारण से हम लोग इसको यातायात में यूज करते हैं, यानी ट्रैफिक में इसको यूज करते हैं गाड़ी को रोकने के लिए, ताकि ये दूर से दिख सके। तो आप एक चीज तो जानते ही हो कि इसका जो वेवलेंथ है वो ज्यादा होता है, एक कारण आपका ये हो गया, दूसरा हो गया कि इसका परिकीर्णन कम होता है, ठीक है।
तो ओके फ्रेंड्स, तो Optics में आज हमारा ये सेशन पूरा होता है। हम लोगों ने इसमें टोटल तीन वीडियो लिया, इसमें आपका तीन क्लास हुआ, शायद तीन ही हुआ है, ठीक है। तो आज आपका इसका लगभग जितना क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं लगभग सारे कंप्लीट हो गए। तो अब कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो आप जब चैप्टर पढ़ोगे तभी आपका वो क्लियर होगा, ठीक है। तो आगे कभी मैं चैप्टर जब पढ़ाऊंगा इसका Optics का तो वो सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। अभी तो आपका एक प्लेन मिरर वाला जो कॉन्सेप्ट था वो मैंने आज लिया है, तो आप लोगों में से अगर किसी ने वो नहीं देखा है तो आप वहाँ से देख लो, उसमें कितना इमेज फॉर्मेशन का क्या-क्या कंडीशंस हैं और कितना नंबर ऑफ इमेजेस कैसे आप निकालते हो कि अगर दो मिरर को आप किसी एंगल पर रखते हो तो कितना इमेज बनेगा, तो वो सब वहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, ठीक है, तो आप उसको देख लो, एग्जाम में हो सकता है उससे क्वेश्चन आ जाए। चलिए फिर से मिलते हैं अगले किसी वीडियो के साथ। तब तक अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप कमेंट जरूर करना और वीडियो को लाइक करो और शेयर जरूर करना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे कोई भी अपडेट में आपको प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए मिलते हैं फिर से अगले किसी वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye.